Hey my YouTube family, I hope you guys are doing well. Welcome back to my channel. मैं हूं BALVINDER KAUR, आपकी होस्ट एंड दोस्त। गाइज इस वक्त मैं खड़ी हूं डिलाइट टाटा के शोरूम में, जो कि जनकपुरी वेस्ट दिल्ली में सिचुएटेड है। सो गाइज अगर आप यहां पर मेरा रेफरेंस लेकर आते हो तो बेस्ट डील मिल जाएगी। I am back with another video और आज मैं रिव्यू करने वाली हूँ Tata Nexon EV fearless MR model का। तो चलिए शुरू करते हैं एंड देखते हैं क्या खास है इसमें। सो गाइज ये है tata nexon EV का facelift. तीन वेरिएंट्स ऑप्शन के साथ आता है। पहला हो गया आपका creative, then fearless and then empowered, जिसका आज मैं रिव्यू कर रही हूँ। ये आपका है फियरलेस MR model, जिसको कि हम मीडियम रेंज के नाम से जानते हैं। अगर मैं पहले वाली EV की बात करूँ तो वो आपका दो ऑप्शन के साथ आती थी, मैक्स एंड प्राइम, और अब ये long range and medium range के ऑप्शन के साथ अवेलेबल है। जिस कार का मैं रिव्यू कर रही हूँ इसमें आपको 30 किलोवाट पर आवर का बैटरी का ऑप्शन देखने को मिल जाएगा। तो बहुत ही शानदार लुक यहाँ पर कंपनी ने प्रोवाइड कराई है। रेड कलर ऑप्शन के साथ ये अवेलेबल है, जिसका मैं रिव्यू कर रही हूँ। अदरवाइज इसमें आपको और भी कलर ऑप्शन देखने को मिल जाएंगे, जो कि आप अपने चॉइस के हिसाब से इवैल्यूएट कर सकते हो। तो कुछ इस तरह का यहाँ पर आपको फ्रंट फेशिया देखने को मिल जाएगा एक अट्रैक्टिव लुक के साथ। स्टार्ट करते हैं इसके एलिमेंट्स के साथ। तो सबसे पहले यहाँ पर सेंटर में आपको टाटा का लोगो देखने को मिल जाएगा क्रोम फिनिश के साथ। बीच में ब्लैक कलर का वर्क किया गया है और उसके साथ यहाँ पर आपको कनेक्टेड LED DRLs देखने को मिल जाएंगे, काफ़ी स्मार्ट लग रहे हैं। और ये जो आपका पोर्शन है यही आपका इंडिकेटर का काम भी करेगा, तो यहाँ पर आपको बाई फंक्शनल देखने को मिल जाएगा स्मार्ट लुक के साथ। नीचे की तरफ आऊँ तो यहाँ पर आपको LED projector headlamp देखने को मिल जाएगा और उसके साथ यहाँ पर आपको ट्विन फॉग लैम्प्स देखने को मिल जाएंगे विद कॉर्नरिंग फंक्शन। तो ये आपका LED में ही प्रोवाइड करा दिए गए हैं। और उसके साथ कुछ इस तरह का डिज़ाइन एलिमेंट यहाँ पर आपको देखने को मिलेगा और उसके साथ यहाँ पर आपको एयर डैम की प्लेसमेंट भी देखने को मिल जाएगी। ये है इसकी ग्रिल की लुक, ब्लैक कलर के साथ प्रोवाइड कराई गई है और इसमें आपको वर्टिकल एलिमेंट्स देखने को मिल जाएंगे जो कि फ्यूचरिस्टिक डिज़ाइन प्रोवाइड करा रहे हैं। तो इस तरह का यहाँ पर आपको फ्रंट फेशिया देखने को मिल जाएगा और साथ में यहाँ पर आपको वाइपर की प्लेसमेंट देखने को मिल जाएगी। अब हमने देख लिया है इसके फ्रंट को, देख लेते हैं इसके साइड प्रोफाइल को। ये है कार की side profile, looking very smart isn't it. अगर मैं इसकी ग्राउंड क्लियरेंस की बात करूँ तो वो है 205 mm। फ्रंट व्हील में आपको डिस्क ब्रेक का ऑप्शन दिया गया और वहीं रियर में आपको ड्रम ब्रेक का ऑप्शन देखने को मिल जाएगा। यहाँ पर आपको ब्लैक कलर के साथ मोटी सी क्लैडिंग प्रोवाइड कराई गई है जो कि टायर में मर्ज होके जा रही है। अगर मैं इसके टायर साइज़ की बात करूँ तो यहाँ पर आपको 16 इंचेस के टायर देखने को मिल जाएंगे जो कि MRF के द्वारा प्रोवाइड कराए गए हैं। और अगर मैं इसके स्टैंडर्ड प्रोफाइल की बात करूँ तो वो है 215 60 R 16। तो यहाँ पर आपको एलॉय व्हील्स प्रोवाइड कराए गए हैं अलॉन्ग विथ एरो इंसर्ट्स और वही डिज़ाइन एलिमेंट यहाँ पर आपको देखने को मिल जाएगा जो कि बहुत स्मार्ट लग रहा है। ऊपर की तरफ आऊँ तो यहाँ पर आपको जो डोर हैंडल्स दिए गए हैं वो बॉडी कलर ही देखने को मिल जाएंगे और उसके साथ यहाँ पर आपको रिक्वेस्ट सेंसर की प्लेसमेंट देखने को मिल जाएगी। पहले वाली EV में जो यहाँ पर आपको ब्लू एलिमेंट दिखता था अब यहाँ आपको देखने को नहीं मिलेगा। यहाँ पर सब ब्लैक कलर प्रोवाइड करा दिया गया है, अच्छा लग रहा है। और यहाँ पर आपको बी पिलर में भी ब्लैक कलर ही देखने को मिलेगा। अगर मैं इसके रूफ रेल की बात करूं तो एक स्लोपी शेप में ब्लैक एंड सिल्वर कलर की कॉम्बिनेशन के साथ ये प्रोवाइड कराई गई है, स्मार्ट लग रही है। और उसके साथ यहाँ पर आपको ब्लैक कलर में शार्क फिन एंटेना की प्लेसमेंट देखने को मिल जाएगी।
यहाँ पर आपको टाटा ने 25 साल में 50 लाख गाड़ियाँ बेची हैं, तो उसकी बैजिंग देखने को मिल जाएगी। देख लेते हैं इसके ORVM को। तो यहाँ पर आपको ब्लैक कलर में ही ORVM देखने को मिल जाएंगे, जो कि इलेक्ट्रिकली एडजस्टेबल है और उसके साथ यहाँ पर आपको इंडिकेटर की प्लेसमेंट देखने को मिल जाएगी। नीचे यहाँ पर आपको EV की बैजिंग देखने को मिल जाएगी, जो कि ब्लू कलर में प्रोवाइड करा दी गई है। तो ये थी इसकी साइड प्रोफाइल। अब देख लेते हैं इसके रियर लुक को। ये है nexon EV की रियर प्रोफाइल, जो कि स्मार्ट लग रही है। देखते हैं इसके एलिमेंट्स को वन बाय वन। तो सबसे पहले यहाँ पर आपको ब्लैक कलर में ही स्किड प्लेट देखने को मिल जाएगी और उसके साथ यहाँ पर आपको दो रिवर्स पार्किंग सेंसर्स भी प्रोवाइड करा दिए गए हैं, which is good from safety perspective. यहाँ पर आपको रिफ्लेक्टर की प्लेसमेंट देखने को मिल जाएगी और उसके साथ यहाँ पर आपको रिवर्स लाइट प्रोवाइड करा दी गई है, जो कि नॉर्मल बल्ब में ही देखने को मिलेगी। उसके साथ यहाँ पर आपको दो पडल लैम्प की प्लेसमेंट कर दी गई है नंबर प्लेटिंग के लिए, जो कि LED में ही प्रोवाइड कराए गए हैं। और उसके साथ यहाँ पर आपको nexon EV की बैजिंग देखने को मिल जाएगी। जो EV है वो आपको ब्लू कलर के साथ प्रोवाइड कराया गया है। उसके साथ यहाँ पर आपको रियर कैमरा की प्लेसमेंट देखने को मिल जाएगी। ऊपर टाटा का लोगो दिया गया है क्रोम फिनिश के साथ और उसके साथ यहाँ पर आपको पीछे कनेक्टेड टेल लैम्प देखने को मिल जाएंगी एक अच्छे स्मार्ट लुक के साथ, और ये आपका LED में प्रोवाइड करा दी गई है। उसके साथ यहाँ पर आपको डिफॉगर की प्लेसमेंट देखने को मिल जाएगी। यहाँ पर आपको लायन इम्बोस दिखेगा, जो कि आप यहाँ पर देख पा रहे होगे। और उसके साथ यहाँ पर आपको स्पॉइलर की प्लेसमेंट देखने को मिल जाएगी और साथ में यहाँ पर आपको वाइपर्स प्रोवाइड करा दिए गए हैं, जो कि थोड़े से हिडन दिए गए हैं। चलिए खोलते हैं इसको एंड दिखाते हैं इसकी स्पेस को। तो अगर मैं इसके बूट कैपेसिटी की बात करूँ तो वो है 350 लीटर्स। यहाँ पर आपको लगेज लैम्प प्रोवाइड करा दी गई है, जो कि नॉर्मल बल्ब में ही प्रोवाइड कराई गई है। और यहाँ पर आपको एक हुक की प्लेसमेंट देखने को मिल जाएगी 3 kg capacity के साथ। यहाँ पर भी आपको एक हुक की प्लेसमेंट दी गई है। राइट हैंड साइड भी वही दो हुक्स आपको देखने को मिल जाएंगे। यहाँ पर आपको सारे जो EV से रिलेटेड वायर्स हैं, बैटरी है, उसकी प्लेसमेंट देखने को मिल जाएगी। तो आप इसके थ्रू अपने कार को चार्ज कर सकते हो। इसके नीचे यहाँ पर आपको स्पेयर व्हील की प्लेसमेंट देखने को मिल जाएगी। साथ में यहाँ पर आपको एक पार्शल ट्रे की प्लेसमेंट दी गई है और ऊपर यहाँ पर आपको एक ग्रैब हैंडल देखने को मिल जाएगा बूट को बंद करने के लिए। तो चलिए देख लिया इसको, तो बंद कर देते हैं। तो अलॉन्ग विथ रियर ये है लेफ्ट हैंड साइड की साइड प्रोफाइल। यहाँ पर आपको फ्यूल टैंक कैप की प्लेसमेंट दे दी गई है, अंदर नोजल प्रोवाइड किया गया है, तो आप इसके थ्रू अपने व्हीकल को चार्ज कर सकते हो। यहाँ पर आपको दो ऑप्शंस देखने को मिल जाएंगे, व्हीकल टू व्हीकल, जिससे आप इस व्हीकल के थ्रू दूसरे व्हीकल को चार्ज कर सकते हो, और जो दूसरा ऑप्शन है वो है व्हीकल टू लोड चार्जिंग, मतलब इसके थ्रू आप छोटे मोटे दूसरे अप्लायंसेज भी चार्ज कर सकते हो। और इसके साथ यहाँ पर आपको को ड्राइवर साइड रिक्वेस्ट सेंसर की प्लेसमेंट देखने को नहीं मिलेगी। चलिए अब हमने देख लिया है इसके एक्सटीरियर को, अब देख लेते हैं इसके इंटीरियर को। चलिए स्टार्ट करते हैं इसके ड्राइवर साइड गेट के साथ।
तो यहाँ पर आपको कुछ इस तरह का पैटर्न देखने को मिल जाएगा। ब्लैक लुक प्रोवाइड कराई गई है, काफ़ी स्मार्ट लग रही है। तो यहाँ पर आपको सारा हार्ड मटेरियल ही देखने को मिलेगा। यहाँ पर आपको थोड़ा सा सॉफ्ट टच प्रोवाइड करा दिया गया है। यहाँ पर आपको ब्लैक पियानो फिनिश दी गई है और उसके साथ यहाँ पर थोड़ी सी स्पेस दी गई है, तो की वगैरह आप यहाँ पर प्लेस कर सकते हो। साथ में यहाँ पर आपको चाइल्ड सेफ्टी लॉक देखने को मिल जाएगा, विंडो कंट्रोल के ऑप्शंस दिए गए हैं और उसके साथ यहाँ पर आपको ORVM के लिए बटन प्रोवाइड करा दिया गया है। फर्दर यहाँ पर आपको क्रोम डोर हैंडल्स देखने को मिल जाएंगे। नीचे की तरफ यहाँ पर आपको अम्ब्रेला होल्डर की स्पेस दी गई है, bottle holder and map pocket देखने को मिल जाएगा, जो कि आप यहाँ पर देख पा रहे होगे। अगर मैं इसके स्पीकर सिस्टम की बात करूँ तो इस कार में आपको टोटल 8 स्पीकर्स प्रोवाइड कराए गए हैं, 4 स्पीकर एंड 4 ट्वीटर। तो यहाँ पर आपको ट्वीटर की प्लेसमेंट देखने को मिल जाएगी और बाकी डोर्स में भी आपको प्रोवाइड करा दी गई है। ये है इसकी ड्राइवर साइड सीट। तो यहाँ पर आपको मैनुअल सीट हाइट एडजस्टमेंट का ऑप्शन दिया गया है along with reclining and slidable function. उसके साथ यहाँ पर आपको थोड़ी सी स्पेस देखने को मिल जाएगी। ऊपर की तरफ आऊँ तो यहाँ पर आपको AC vent की प्लेसमेंट करी गई है, यहाँ पर आपको टेक्सचर फिनिशिंग देखने को मिल जाएगी। नीचे की तरफ यहाँ पर आपको
बोनट ओपन करने के लिए ऑप्शन प्रोवाइड करा दिया गया है।
और साथ में यहाँ पर आपको 2 पैडल्स भी देखने को मिल जाएंगे। यहाँ पर आपको फ्यूल टैंक कैप ओपन करने के लिए, मतलब चार्जिंग के लिए ऑप्शन प्रोवाइड करा दिया गया है। तो ये है इसकी डैशबोर्ड की लुक। अब चलिए अंदर चलते हैं एंड डिस्कस करते हैं इसके बारे। तो यहाँ पर आपको फैब्रिक अपहोल्स्ट्री देखने को मिल जाएगी और सेंटर में यहाँ पर आपको पर्पल कलर के साथ कुछ इस तरह का पैटर्न प्रोवाइड कराया गया है। कंफर्ट प्रोवाइड करा रही है इसकी अपहोल्स्ट्री। और उसके साथ यहाँ पर जो 2 हेडरेस्ट दिए गए हैं, इनफैक्ट जो पीछे वाली सीट्स में 2 हेडरेस्ट है, ये आपको एडजस्टेबल ऑप्शन के साथ देखने को मिल जाएंगे। लेफ्ट हैंड साइड यहाँ पर आपको एसी वेंट की प्लेसमेंट देखने को मिल जाएगी। ये है इसकी आपकी डैशबोर्ड की लुक। तो यहाँ पर आपको हार्ड मटेरियल ही देखने को मिलेगा। यहाँ पर थोड़ा सा सॉफ्ट टच दिया गया है स्टिचिंग ऑप्शन के साथ और यहाँ पर आपको टेक्सचर फिनिशिंग देखने को मिल जाएगी और उसके ऊपर यहाँ पर आपको सिल्वर सैटिन का वर्क देखने को मिल जाएगा। नीचे की तरफ आऊँ तो यहाँ पर आपको ग्लो बॉक्स की प्लेसमेंट दी गई है। खोलते हैं इसको तो यहाँ पर आपको अच्छी खासी कैपेसिटी प्रोवाइड कराई गई है। साथ में यहाँ पर आपको पडल लैम्प की प्लेसमेंट देखने को मिल जाएगी। टेबलेट होल्डर की स्पेस प्रोवाइड कराई गई है, 2 कप होल्डर की स्पेस देखने को मिल जाएगी और उसके साथ यहाँ पर आपको पेन होल्डर की स्पेस भी प्रोवाइड करा दी गई है और यहाँ पर आप कार्ड्स वगैरह प्लेस कर सकते हो। तो बंद कर देते हैं इसको। सेंटर की तरफ आऊँ तो यहाँ पर आपको 26.03 सेंटीमीटर का टच स्क्रीन यूनिट देखने को मिल जाएगा बाय हार्मन, बहुत ही स्मार्ट लुक के साथ। अगर मैं इसके फीचर्स की बात करूं तो it will work with Android Auto and Apple CarPlay. इसके अलावा इसमें आपको navigation, voice recognition, Bluetooth connectivity, multi voice assistance like Alexa and Siri का ऑप्शन भी देखने को मिल जाएगा। और भी ऑप्शंस दिए गए हैं जो कि आप एक्सप्लोर कर सकते हो। नीचे की तरफ यहाँ पर आपको 2 एसी वेंट की प्लेसमेंट देखने को मिल जाएगी और उसके नीचे यहाँ पर आपको कुछ टॉगल स्विचेस दिए गए हैं, जैसे कि ये फॉग लैम्प के लिए, हिल डिसेंट कंट्रोल, हजार्ड का बटन, बूट ओपन करने के लिए एंड लॉक अनलॉक। यहाँ पर आपको एसी के लिए बटन दिए गए हैं जो कि आप चेकआउट कर सकते हो। नीचे की तरफ आऊँ तो सबसे पहले यहाँ पर आपको 12 वोल्ट का एक सॉकेट देखने को मिल जाएगा और उसके साथ यहाँ पर आपको 2 पोर्ट्स भी प्रोवाइड करा दिए गए हैं।
A type and C type. उसके साथ यहाँ पर आपको गियर नॉब का ऑप्शन देखने को मिल जाएगा और ड्राइविंग मोड्स प्रोवाइड कराए गए हैं, रिवर्स, न्यूट्रल एंड ड्राइव। यहाँ पर भी आपको राइड मोड्स देखने को मिल जाएंगे, सिटी, इको एंड स्पॉट। इसके साथ यहाँ पर आपको दो कप होल्डर की स्पेस देखने को मिल जाएगी। की प्लेस्ड है तो दिखा देती हूँ। फ्रंट साइड में आपको lock, unlock, follow me home lamp and boot open करने के लिए ऑप्शन देखने को मिल जाएगा और पीछे की तरफ यहाँ पर आपको टाटा का लोगो प्रोवाइड करा दिया गया है। तो स्मार्ट लुक के साथ यहाँ पर की प्रोवाइड कराई गई है। यहाँ पर भी आपको कप होल्डर की स्पेस देखने को मिल जाएगी। तो इस वेरिएंट में आपको यहाँ पर कोई भी आर्मरेस्ट देखने को नहीं मिलेगा। इसके साथ यहाँ पर आपको हैंड ब्रेक का ऑप्शन देखने को मिल जाएगा। ये है इसका 22 spoke leather wrapped steering wheel, बहुत ही स्मार्ट लुक के साथ। सेंटर में यहाँ पर आपको टाटा का इल्यूमिनेटेड लोगो देखने को मिल जाएगा। जब आप कार को ऑफ करते हो तो ये आपका ब्लैक्ड आउट हो जाएगा। लेफ्ट हैंड साइड यहाँ पर आपको calling controls and infotainment control provide करा दिए गए हैं। राइट हैंड साइड यहाँ पर आपको MID का ऑप्शन देखने को मिल जाएगा और इंस्ट्रूमेंट क्लस्टर के आपके नेविगेशन करने के लिए टॉगल स्विच प्रोवाइड करा दिया गया है। यहाँ पर आपको व्यू का बटन देखने को मिल जाएगा। नीचे की तरफ यहाँ पर कुछ आपको पर्पल कलर के साथ फिनिशिंग दी गई है, स्मार्ट लग रही है। और अगर मैं इसके फंक्शनैलिटी की बात करूँ तो यहाँ पर आपको टिल्ट फंक्शनैलिटी प्रोवाइड करा दी गई है।
लेफ्ट हैंड साइड यहाँ पर आपको वाइपर का ऑप्शन देखने को मिल जाएगा और वहीं राइट हैंड साइड आपको हेडलैम्प का ऑप्शन प्रोवाइड करा दिया गया है।
और इसके साथ यहाँ पर आपको पैडल शिफ्टर का ऑप्शन दिया गया है जो लेफ्ट हैंड साइड भी देखने को मिल जाएगा। और यहाँ पर सेंटर में आपको इंजन स्टार्ट स्टॉप बटन भी देखने को मिल जाएगा। इधर की तरफ आऊँ तो यहाँ पर आपको 26.03 सेंटीमीटर का TFT instrument cluster provide कराया गया है जो कि डिजिटल प्रोवाइड कराया गया है, स्मार्ट लग रहा है। और यहाँ पर आपको सारी एसेंशियल इन्फॉर्मेशन ये रिवील कर देगा। ऊपर की तरफ आऊँ तो यहाँ पर आपको एक sun visor along with ticket holder का ऑप्शन प्रोवाइड करा दिया गया है। सेंटर में यहाँ पर आपको डे नाइट मिरर का ऑप्शन देखने को मिल जाएगा। सेंटर में यहाँ पर आपको एक रीडिंग लैम्प का ऑप्शन देखने को मिल जाएगा जो कि LED में ही प्रोवाइड करा दिया गया है। उसके साथ यहाँ पर भी आपको एक sun visor along with vanity mirror देखने को मिल जाएगा। और अगर मैं सेफ्टी पर्सपेक्टिव से इस कार की बात करूँ तो इसमें आपको 6 एयरबैग्स इन टोटल प्रोवाइड करा दिए गए हैं। अगर मैं इसकी हेडरूम की बात करूँ तो यहाँ पर आपको इतना बफर देखने को मिल जाएगा, which is very good. चलिए देख लेते हैं इसके रियर केबिन को। तो अगर मैं इसके रियर डोर की बात करूं तो आपको सेम आगे वाला पैटर्न ही देखने को मिल जाएगा। यहाँ पर आपको विंडो कंट्रोल ऑप्शन प्रोवाइड करा दिया गया है। ये है इसके रियर सीट्स की लुक। अब चलिए अंदर चलते हैं एंड डिस्कस करते हैं इसके बारे में। ये है इसकी रियर सीट्स की लुक। यहाँ पर आपको 3 लोगों की बैठने की कैपेसिटी प्रोवाइड कराई गई है और उसके साथ यहाँ पर आपको सीट बेल्ट का ऑप्शन भी देखने को मिल जाएगा और साथ में यहाँ पर आपको आइसोफिक्स चाइल्ड सीट एंकरेज का ऑप्शन भी प्रोवाइड करा दिया गया है। लेफ्ट हैंड साइड यहाँ पर आपको एक grab handle along with coat hanger का ऑप्शन देखने को मिल जाएगा जो कि को ड्राइवर साइड प्रोवाइड कराया गया है। कोट हैंगर का ऑप्शन आगे नहीं दिया गया है। और राइट हैंड साइड भी आपको एक grab handle and coat hanger का ऑप्शन देखने को मिल जाएगा। उसके साथ पीछे रियर में आपको यहाँ पर एसी वेंट का ऑप्शन देखने को मिल जाएगा, साथ में 45 वॉट का चार्जिंग ऑप्शन भी प्रोवाइड करा दिया गया है, तो आप लैपटॉप वगैरह यहाँ पर चार्ज कर सकते हो। अगर मैं इसके बैक सीट पॉकेट की बात करूँ तो ना ही वो को ड्राइवर साइड प्रोवाइड कराई गई है और ना ही आपको ये ड्राइवर साइड देखने को मिलेगी। साथ में इसमें कोई आपको रीडिंग लैम्प का ऑप्शन भी नहीं प्रोवाइड कराया गया है। अगर मैं इसके नी रूम या लेग स्पेस की बात करूँ तो यहाँ पर आपको इतना बफर देखने को मिल जाएगा, which is good. और अगर मैं इसके अंडर थाई सपोर्ट की बात करूँ तो वो भी एक कंफर्ट ड्राइव कर रही है बैठ कर। तो ये है इसकी कंप्लीट डैशबोर्ड की लुक, जो कि बहुत ही स्मार्ट लग रही है। चलिए अब बात कर लेते हैं इसके इंजन की। तो इसकी मोटर 119 HP की पावर एंड 215 Nm का पीक टॉर्क जनरेट करने में सक्षम है। अगर मैं इसके चार्जिंग टाइम एंड रेंज की बात करूं तो उसकी डिटेल्स आप मेरे स्क्रीन पे चेकआउट कर सकते हो। चलिए अब बात कर लेते हैं इसकी सेफ्टी की। तो अगर मैं नॉर्मल nexon की बात करूं तो उसने ग्लोबल एनकैप क्रैश टेस्ट में 5 आउट ऑफ 5 की रेटिंग स्कोर करी है। इसके अलावा इसमें आपको ABS with EBD, ESP, TPMS, traction control, hill start assist जैसे सेफ्टी फीचर्स देखने को मिल जाएंगे। चलिए अब बात कर लेते हैं इसके प्राइस की। तो अगर मैं इसके एक्स शोरूम प्राइस की बात करूं तो वो है 16,19,000 रुपए और अगर मैं इसके ऑन रोड प्राइस की बात करूं तो ये आपको कॉस्ट करेगी 18,73,000 रुपए दिल्ली में। I hope you have like this video. अगर आपको वीडियो पसंद आई है तो please do like, share and subscribe and bell icon को जरूर हिट कर दीजिएगा। I will see you soon with my next video. Till then bye bye and take care.